नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं vdo reexam में क्या नॉर्मलाइजेशन होने पर यह भर्ती कोर्ट जाएगी। पिछले कुछ दिनों से छात्रों के बार-बार मेरे पास कमेंट आ रहे हैं कि अगर नॉर्मलाइजेशन होगा तो ये भर्ती कोर्ट जाएगी। तो भैया आपको बता दूं सबसे पहले कि ये भर्ती नॉर्मलाइजेशन होने पर कोर्ट नहीं जाएगी, अगर नहीं होता है तब कोर्ट जाएगी। क्योंकि देखिए ऐसा है, नॉर्मलाइजेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सभी को समान किया जाता है, यानी कि सभी के साथ न्याय करने का एक तरीका है नॉर्मलाइजेशन, अन्याय करने का तरीका नहीं है। हाँ, अगर नॉर्मलाइजेशन नहीं होता है तब छात्रों के साथ अन्याय होगा, तब ये भर्ती कोर्ट जाएगी। लेकिन जो नॉर्मलाइजेशन होता है आपका, ये सभी छात्रों को एक बराबर करने का तरीका होता है जिससे किसी छात्र के साथ नाइंसाफी ना हो। ठीक है, अगर ये नियम अपनाया नहीं जाता है तो जाहिर सी बात है जो सेकंड शिफ्ट वाले छात्र हैं उनके साथ बहुत अच्छा खासा अन्याय हो जाएगा। ठीक है, और हो सकता है कि सेकंड शिफ्ट वाले किसी भी छात्र का सिलेक्शन इस भर्ती में ना हो। तो भैया सरकार हो चाहे कोर्ट हो, कोई भी हो, किसी के साथ अन्याय कभी नहीं करती है। तो ये जो नियम है ना, ये सबको न्याय दिलाने का एक तरीका है, और जो न्याय करने का नियम होता है तो उस नियम को लेकर कोई भी भर्ती कोर्ट में कभी नहीं फंसती है। और अगर कुछ छात्र कोर्ट जाते भी हैं तो उनकी रिट कोर्ट एक्सेप्ट नहीं करेगा किसी भी हाल में, क्योंकि ये जो होता है सब, ये सबको समान करने का तरीका होता है और सब कुछ नियम के अकॉर्डिंग ही होता है। और आपको मैंने एक ऑफिशियल नोटिस दिखाया भी था जो मई 2019 में आया था upsssc के द्वारा, और उसमें साफ-साफ लिखा हुआ था कि जिन भर्तियों में एक से अधिक शिफ्ट होगी 2019 के बाद, मई 2019 के बाद, जिन भर्तियों की परीक्षाओं में एक से अधिक शिफ्ट होगी उन सभी में इस नियम को अपनाया जाएगा। अब कुछ छात्रों का इसमें कहना यह था कि इसमें vdo का नाम नहीं था। देखिए vdo का नाम इसमें इसलिए नहीं था क्योंकि उस टाइम पर vdo की परीक्षा हो चुकी थी, ठीक है, इसलिए नाम नहीं था। तो उस नोटिस के आधार पर हम देखें, और जो बात सचिव साहब ने बताई है वो बिल्कुल करेक्ट है, और मैंने आपको बता दी इस भर्ती में 100% नॉर्मलाइजेशन होगा, और अगर होता है जो कि होगा तो ये भर्ती कोर्ट नहीं जाएगी, अगर नहीं हुआ तो कोर्ट जाएगी। ठीक है, तो बिल्कुल आप बेफिक्र रहें, इस भर्ती पर अब कोई आंच नहीं है, कोई संकट नहीं है, ठीक है, और ना ही इसमें कोई कोर्ट केस होगा। ये भर्ती आपकी अब बहुत जल्दी समाप्त होगी और इस भर्ती में जो है अब कोई रुकावट नहीं आएगी किसी भी तरीके से, और आपको इस भर्ती में जो है इसी साल में इस भर्ती का निपटारा कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।